नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब का तकनीकी वेल्ड की एक और मज़ेदार केमेरा कंपेरीजन वीडियो में तो आज हम यहां पे कंपेर करने वाले इन दोनों ही स्मार्टफोन की केमेरास को जो की है रियल्मी जीटी टू एंड उपो रेनो एट फाइजी अब यहां प 65 x Social Comm Ido इंगल लाट इंकलेंसे दो मेगा इंट सेंशर सेंशर रेंट की बात करी यह तो आपको रेनो में मिलता है 32.0 स 들어오्टी 1 मिलता सथेंवं एंडिक्षर और नाथ ने ब करता है तो चलिए, विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड दोनोई फोन में आपको पोट्रेट वीडियो का भी ओप्टन देखने को मिल जाता है जो बलर है उसको मेने डिपोल्ट ही रखा हुआ है तो यहां पर यहां पर देख सकते हैं अपको दोनोई फोन में बोके वीडियो का उप्टन देखने को मिल जाता है अगे इन 10-8 पीक्सल तक ही शूड कर सकते हैं तो यहां पर यहां पर देख सकते हैं रेनो में कुछ ज्यादा ही हो रहा है बाकि केप वाला पार्ट यहां पर जीटी टू भी ओर एक्सपोज कर रहा है एज रिटेक्सेन आप लोग देख सकते हैं मुवमेंड करने पर किस तरह से हो रहा है दोनों का ही मुझे एवरेज लग रहा है दोनों ही फोन में अच्छे नहीं लगते है अब यहां पर अगर आप बेग्ग्राउंड में डाइनामिक रेंज भी नोटिस करते तो दोनों की ही काफी बढ़िया है बेट अगर आप जूम इन करके डिटेलिंग और शापनेस देखेंगे तो वहां पर इतना डिफ्रेंस पता नहीं चलेगा अगर बेटर लगा है उसके अलावा यहां पर आप डाइनामिक रेंज नोटिस करते है तो दोनों की ही बढ़िया है जूम इन करके डिटेलिंग और साफनेस नोटिस करेंगे तो वहां पर भी सर्फैसिंग जिटी टू आगे है तो यहां पर भी मुझे जिटी टू का परफ प्रेट मोड कोन किया है एज डिटक्षन यहां पर दूनों इपोन अच्छे तरीके से कर लेते हैं वहां पर डिफरेंस नहीं है बट अगे इन जो कॉलर से स्किन टॉन है वो सारी ही चीजे मुझे जिटी टू में बेटर लगी है डेलाइट कंडिशन में ही अल्टर इंगल लेंस से निकाले गई ऑब्जेक की फोटो है यहां पर डिफरेंस इतना बड़ा नोटिस नहीं होगा बट डिफरेंस डेफिनेटली यहां पर भी नोटिस हो जाता है कलर आपको जिटेटू में थोड़े से आई ब्लीजिंग देखने को मिलते हैं रेनों यहां पर जो दिखाने की कोशिस करता है डैनामिक रेंज अगर यहां पर आप देखते हैं तो दोनों का ही बढ़िया है बट और सारी चीजों को अगर कंबाइन करा जाए तो यहां पर एकदम ही एक्चुल कलर्स दिखा है बूस्ट भी नहीं करा है तो इस पर्टिक्यूलर इमेज को अगर आप देखते हैं तो रेनो एट ने बेतर काम किया है यह और सेंपल है जहां पर हमने नेचरल डेप्टों फिल्ट देखने की ट्राई करी थी थोड़ी सी यहां पर बहुत ही बूस्ट कर दिया है तो कुछ कंडिशन में यहां पर पर लग सकता है अब जैसे कि इस फोटो में भी आप देख सकते रेनो एक्दम ही एक्चुल कलर रखा है बट यह और पर फोटो से यहां पर सभी सेंपल में यहीं चाहिज नोटिस करेंगे कि आपको हाई प्लीजिंग इमेजी से फोटो में देखने को मिलेंगे एंड थोड़े से कम कलर्स आपको और रेनो एट में देखने को मिलेंगे बाकि जो डिटेलिंग आपने सबगे रहा है डैनामिक रेंजे वहां पर इतना मेजर डिफ्रेंस पता नहीं चलेगा दोनों ही फोन में 50 Megapixel Mode में निकाली गई इमेज है यहां पर देख सकते दोनों इफोन ने अच्छा काम किया है कलर्स के मामले में बट डिटेलिंग कहां पर बेटर है वह देख लेते हैं जुम इन करके तो जुम इन करने के बाद आप देख सकते कि डिटेलिंग के मामले में यहां पर तो देख रहा है डिटेलिंग अपने से यहां पर आप देखेंगे तो दोनों का ही बढ़िया है रेनों में इन फेक्ट थोड़ा सब बेटर देखने को मिला है पोटट मड कोन किया है एज डिटेक्शन यहां पर दोनों इफोन ने चारी कैसे कर लिया है वह सारी ही चीजे में जी टी टू के प्रिफर करूंगा रेनो यहां पर कलर को इतना बूस्ट नहीं करता है एक चूल भी नहीं दिखाता है कुछ कंडिक्शन में तो यहां पर आप जूम इन करेंगे डिटेलिंग शापनेस नोटिस करेंगे तो रेनो एट में डेफिनितली बेटर यहां दिखाया है यहां पर आप जूम इन करेंगे डिटेलिंग अच्छापनेस करेंगे तो घूटी टू बेटर थे तो और सभी चिसों को कमबाइन करें तो यहां पर भी जी टी टू ने बेहतर काम किया है इंडूर पोर्टेट मोड को यूज करेंगे तो एज डिटेक्शन दो पूलर आउट पूट देगा रेनो एट यहां पर आपको एकदम ही एक्चुल आउट पूट देता है उसके अलावा जो डीटेलिंग है शापनेस है वह यहां पर दूनों का ही इक्वल है वहां तो इसा मेजर डिफरेंस नहीं है बट कॉलर्स वगिरा के मामले में यहां पर शोड के कलर के भी बात कर जाए तो थोड़ा सा डल रखा है डीटेलिंग और शापनेस की बात करें तो दूनों में अच्छा है पोट्रेट मॉर को और को और का यहां पर देख सकते हैं कि श्किन और रखता हैसे बाहर बहुत ही वाईट था तो वह जीए चीज़े हैं जो आ निकाली गई फोटो है यहां पर आप देख सकते हैं कि रेनो एट ने काफ़ी बेटर काम किया है जो लाइट आ रहे थी चहरे के उपर उसको अच्छे से मेनेज करा है नाइट मोड को एनेबल करने के बाद जीटी टू काउड पूल भी काफ़ी इंप्रू हो जाता है बट जो लाइट कंट्रोल है जो फ्लेर्स आ रहे उसको उसने बेटर मेनेज करा है एक्स्ट्रीम लो लाइट कंडिशन में निकाली गई फोटो है यहां पर बेगिन जो आए से उसका बेनेफिट आपको डेफिनेटली जीटी टू में देखने को मिलता है तो दोनों फोन में फ् अप्देख सकते यहां पे कुण सा आप यहां वहां पेटर काम कर रहा है रहा है तो ज्यादा tu यहां पे 32 की लग रही है बट जो stability है हूं मुझे दोनों इफोन के सही लग रही है तो दोनों इफोन में प्राइमरी केमेरा शूट कर रहा हूं और टेने पिक्सेल अट 60fps पे शूट कर रहा हूं तो यहां पे अगीन आप लोग देख सकते हैं और फोटेशी की गोलटी की इस तरह की है जो सनलाइट एकदम ही सामने आ रही है तो कौन सा फोन लाइट कंट्रोल बेटर कर रहा है वो भी देख सकते हैं और यह स्काई वाला पार्ट है एक्सपोजर वागेरा दोनों इफोन में चैसे हैंडल हो रहा है अब यह मॉप कर लाएता है लेट सी stability कहां पे बेटर है यहा आ गया है जबकि रेनो एट की फूटेज यहां पे बिल्कुल भी स्टेबल नहीं लग रही है तो दोनों इफोन में एडिटर इंगल लेंस शूट कर रहा हूं अगे इन दोनों में ही आप 1080 यह 30 अपिस तक ही शूट कर सकते हैं मेक्सिमुम तो यहां पे अगीन आप लोग अज़ना से और आप देख सकते हैं अब लोग फूटिज ही कि अलगी कि इस तरह की है और एक्स्पोजर रगेरा भी देख सकते हैं अंबिशा सनलाइट है हो सामने है अगये दोनों इफोन यहां पे एक्स्पोजर रगेरा आप मुझे बता सकते हैं चलीए यहां पे तो यहां पर मुझे ओन स्क्रीं जिटी 2 एंस लग रहा है वह की फोकस तो दोनुमें ही हो रहा है ठोड़ा सद ख्लोस जा थें यहाँ पर आप देख सकते हैं सबीखियों कर रहा है तो दोस्तोफटो ओर और यहां पर अगर रिजल्ट्स के बारे में बात कर जाए तो अगर पूरे वीडियो को आपने ठीक से देखा होगा समझा होगा तो आपको भी पता चल गया होगा कि ज्यादा तर कंडिशन में यहां पर जी टी टू ने बेटर काम किया है कुछ है कैसी कंडिशन ती यहां पर रेनोट ने है तो आप ले सकते है तो बस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था मुझे उमिद है कि आपके वीडियो पसंद आया होगा अच्छा लगा होगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलू आपसे अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जय ही जय बारत